हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो Video है यह Bihar SSC second inter level vacancy जो आया हुआ उसके लिए हम लोग मॉडल प्रैक्टिस सेट कवर हैं Kiran Publication का। तो इस क्रम में आज हम लोग देखेंगे इस बुक का आठवां मॉडल प्रैक्टिस सेट, ठीक है फ्रेंड्स। और इस Video से पहले हम लोग इस बुक का सात model practice set already cover कर चुके हैं। तो अगर आप लोग इस Video को नहीं देखे हैं तो इस Video के डिस्क्रिप्शन में इन सारे Video का लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा, यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग इन सारे Video को देख सकते हैं। और अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ आप लोग फ्री में डाउनलोड करके देख सकते हैं। अगर चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और Video अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं प्रैक्टिस सेट एट का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि बाराबाती किला किस भारतीय राज्य में स्थित है, किस भारतीय राज्य में स्थित है। सही हो जाएगा इसका, देखिए यह ओडिशा राज्य में स्थित है, ठीक है। कहाँ पे स्थित है? ओडिशा में स्थित है ये। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो। और देखिए क्वेश्चन नंबर दो जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन राजनीतिज्ञ नहीं था, निम्नलिखित में से कौन राजनीतिज्ञ नहीं था। तो सही हो जाएगा इसका, देखिए एस एल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा जो है यह राजनीतिज्ञ नहीं थे, ठीक है फ्रेंड्स। सुंदरलाल बहुगुणा जो है देश के सुप्रसिद्ध पर्यावरणविद है और चिपको आंदोलन का शुरुआत करने वाले बहुगुणा ने हाल ही में कहा कि 21वीं सदी में वैश्विक तापमान में बढ़ोतरी के साथ साथ जल संकट भी बढ़ा है और इस संकट पर काबू पाने के लिए हिमालय की रक्षा ही एकमात्र उपाय है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। और देखिए इसमें कह रहा है कि मदन मोहन मालवीय को महामना की पदवी किसने दी थी? तो यह पदवी इनको दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे। और देखिए क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है कि यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में सीनेटर के रूप में प्रवेश करने वाला पहला हिंदू अमेरिकन कौन है? तो सही हो जाएगा इसका देखिए तुलसी गबार्ड, ठीक है, तुलसी गबार्ड जो है सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे फाइव नंबर। और देखिए इसमें कह रहा है कि सही मिलान कीजिए, सही मिलान कीजिए। तो सही हो जाएगा इसका देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार जो दिया हुआ अंड, पीतक, प्रोटीन और वसा, यह यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव। और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था, वायसराय कौन था, सही हो जाएगा इसका देखिए लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन जो, भारत छोड़ो आंदोलन जो हुआ था उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, उस समय उस समय ये जो वायसराय थे वह थे लॉर्ड लिनलिथगो। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए इसमें कह रहा है फ्रेंड्स कि इनमें से किसे भारतीय नवजागरण का जनक कहा जाता है। तो देखिए दो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, बाल गंगाधर तिलक, दो में है गोपाल कृष्ण गोखले। आइए इसका दो ऑप्शन और देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात का देखिए दो ऑप्शन इधर और दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सात का देखिए दो ऑप्शन जो और दिया हुआ है उसमें से तीन नंबर ऑप्शन में है लाला लाजपत राय और चौथा है राजा राम मोहन राय। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार राजा राम मोहन राय जो है इसका सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 को दास्ता का नया घोषणा पत्र किसने कहा था? तो यह कहा गया था, याद रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भारत सरकार अधिनियम 1935 को दास्ता का नया घोषणा पत्र कहा गया था। ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि काजू की फसल पर एंडोसल्फान के छिड़काव के फलस्वरूप महाविपदा के स्तर तक प्रदूषण हो गया था किस राज्य में? तो यह हो गया था केरल में। ऑप्शन नंबर एक याद रखिएगा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि फंक्शनल यानी कि प्रयोजी राजस्व संबंधित है किससे? तो देखिए यह संबंधित है, याद रखिएगा, अब्बा पी लर्नर से, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे ग्यारह नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि उन्नीस सौ तेईस में स्वराज पार्टी बनाने के लिए मोतीलाल नेहरू के साथ मिलने वाला कांग्रेस का अन्य नेता कौन था? कांग्रेस का अन्य नेता कौन था? तो वह हो जाएगा देखिए चितरंजन दास। ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और देखिए इसमें कह रहा है कि भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसे या किन्हें मौलिक कर्तव्य माना गया है? देखिए तीन ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, बारह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक हो जाएगा, यानी कि एक, दो और तीन, तीन ऑप्शन जो दिया हुआ है इसका तीनों जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्रिमंडल सदस्य का पद निम्नलिखित में से किसको मिलता है? तो यह पद मिलता है योजना आयोग के उपाध्यक्ष को, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें आंग सान सू की कहाँ की मूल निवासी है? तो यह म्यांमार की मूल निवासी है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। अगला देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, और देखिए इसमें कह रहा है कि हीरकों का दाम जल से अधिक होता है क्योंकि, तो सही आंसर है इसका देखिए ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, क्रेताओं के लिए उनकी सीमांत उपयोगिता जल से अधिक होती है। ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, और इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित भूमि प्रयोगों में से कौन सा विशेष आर्थिक क्षेत्रों तक सीमित है? तो याद रखिएगा यह सीमित है मुक्त व्यापार केंद्र तक, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है सत्रह नंबर में कि ब्राज़ील धारा के पूर्व की ओर चलते रहने को क्या कहते हैं? ब्राज़ील धारा के पूर्व की ओर चलते रहने को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है, याद रखिएगा, दक्षिण अटलांटिक अफवाह। क्या कहा जाता है? दक्षिण अटलांटिक अफवाह कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि बुद्ध के प्रथम प्रवचन को कहा जाता है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो, यहाँ पे हो जाएगा धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। धर्म चक्र याद रखिएगा, धर्म चक्र प्रवर्तन जो है, धर्म चक्र प्रवर्तन जो है इनके प्रथम उपदेश को कहा जाता है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन को, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसमें कह रहा है कि टोडा कहाँ पाए जाते हैं? टोडा कहाँ पाए जाते हैं? सही है इसका देखिए तमिलनाडु में। देखिए टोडा लोग जो है तमिलनाडु के पृथक नीलगिरी पठार पर रहने वाले छोटे से देहाती समुदाय हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और टोडा समुदाय की जमीन जो है आज नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें कह रहा है कि वन स्ट्रॉ रिवॉल्यूशन लिखा था किसने? तो यह लिखा गया था, याद रखिएगा, मेशनोबू फुकुओका ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे इक्कीस नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि वाई सोशलिज्म पुस्तक किसने लिखा था? वाई सोशलिज्म पुस्तक किसने लिखा था? तो यह लिखा था जयप्रकाश नारायण ने। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि शरीर का तापमान सहसा कम होने के कारण शरीर से अधिक ताप की हानि के फलस्वरूप अल्प अल्पताप होता है। तो सही हो जाएगा इसका देखिए मानवों को, ठीक है, किसको हो जाता है? मानवों को हो जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि राष्ट्रपति के पद की रिक्ति अवश्य भरनी होती है कितने दिन के भीतर? तो यह जो है छः महीने के भीतर जो है भरनी होती है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी फोर नंबर, और इसमें कह रहा है कि अनिवासी भारतीय यानी कि एनआरआई दिवस अंकित किया जाता है किस तिथि को? तो यह मनाया जाता है, याद रखिएगा नौ जनवरी को, ठीक है। नौ जनवरी को जो है प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मान्यता दी गई है, याद रखिएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे ट्वेंटी फाइव नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि मदन मोहन मालवीय ने द हिंदुस्तान टाइम्स की अर्थव्यवस्था के लिए निम्नलिखित में से किस बैंक से ऋण लिया था? तो देखिए इसका जो दो ऑप्शन दिया हुआ है, एक में पंजाब नेशनल बैंक, दो में बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। आइए इसका दो ऑप्शन और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। देखिए दो ऑप्शन जो है इसका और यहाँ पे दिया हुआ बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ बड़ौदा और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर एक पंजाब नेशनल बैंक जो है इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। और देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सी स्थानिक जाति है, कौन सी स्थानिक जाति है, सही हो जाएगा इसका देखिए धनेश हॉर्नबिल जो है यह स्थानिक जाति, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है फ्रेंड्स कि वह कौन सा राज्य है जिसकी उत्तर प्रदेश के साथ साझा सीमा नहीं है। तो देखिए वह राज्य यहाँ पे हो जाएगा पंजाब, ठीक है, पंजाब की सीमा जो है उत्तर प्रदेश के साथ नहीं लगती है। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन नंबर, और इसमें कह रहा है कि कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं जाती है, कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं जाती है, सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर थ्री ओडिशा से, ठीक है, ओडिशा से जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, देखिए इसमें कह रहा है कि बकिंघम पैलेस कहाँ है, बकिंघम पैलेस कहाँ है, तो देखिए यह स्थित है लंदन में, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, देखिए कह रहा है इसमें कि बिहार में इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान जिसे मेडिकल कॉलेज का दर्जा देने का निर्णय लिया, लिया गया है, कहाँ पे स्थित है, तो देखिए यह स्थित है पटना में, ठीक है, पटना में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि लोकनायक के नाम से किसे जाना जाता है, तो देखिए जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे अगला क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि पूर्व में विस्तारित वह कौन सी पर्वतीय श्रेणी है जो भारत और म्यांमार के बीच और भारत बांग्लादेश में है, सही आंसर हो जाएगा थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त तीनों, देखिए गारो, खासी और जयंतिया, ये तीनों के तीनों पर्वतीय श्रेणी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी फोर नंबर, और इसमें कह रहा है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का झील है, यह निम्न में से किस राज्य में आती है, तो आइए इसका ऑप्शन देख लेते हैं थर्टी फोर का।
देखिए इसका जो ऑप्शन दिया हुआ है चिल्का झील के लिए चार ऑप्शन है, ओडिशा है, बिहार है, गुजरात और पश्चिम बंगाल है। तो सही आंसर जो इसका हो जाएगा थर्टी फोर का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि ओडिशा। चिल्का झील कहाँ पे स्थित है? ओडिशा में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें कह रहा है कि राजगीर के राजगीर के गृद्धकूट पर्वत पर्वत पर मगध के किस शासक को भगवान बुद्ध ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था? सही हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे बिंबिसार, ठीक है, बिंबिसार इसका सही आंसर होगा। अगला देख लीजिए यहाँ पे थर्टी सिक्स नंबर, और इसमें कह रहा है निम्न में से कौन सी तटीय पट्टी पश्चिमी घाट के समानांतर नहीं जाती है? तो यहाँ पे यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो कोरोमंडल तट, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। अगला देख लीजिए यहाँ पे, देखिए अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि वह नदी जो कोरोमंडल तट पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती है वह कौन सी नदी है? तो देखिए वह नदी है नर्मदा नदी, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे थर्टी एट नंबर, और इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सा भारत का जैव रिजर्व नहीं है? कौन सा भारत का जैव रिजर्व नहीं है? तो देखिए वह हो जाएगा कोंकण, ठीक है, कोंकण जो है भारत का जैव रिजर्व नहीं है। अगला देख लीजिए यहाँ पे थर्टी नाइन नंबर, और इसमें कह रहा है कि औरंगजेब के पौत्र शाहजादा अजीम ने किस नगर के नवनिर्माण पर एक करोड़ रुपए खर्च किए तथा इसे द्वितीय दिल्ली बनाने का प्रयास भी किया? सही हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर दो पटना को, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए चालीस नंबर क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए यह जो स्थित है रावी नदी के तट पर, हड़प्पा सभ्यता जो है यह रावी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि हिमालय का कौन सा शिखर भारत के अंतर्गत आता है? भारत के अंतर्गत आता है तो वह हो जाएगा कंचनजंगा। देखिए कंचनजंगा जो है भारत के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। कंचनजंगा जो है सिक्किम और नेपाल सीमा पर अवस्थित है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे बयालीस नंबर, और इसमें कह रहा है कि किसने संपत्ति निष्कासन के सिद्धांत की वकालत की? तो सही आंसर है इसका देखिए दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। संपत्ति निष्कासन के सिद्धांत की वकालत किनके द्वारा किया गया था? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। अगला देख लीजिए यहाँ पे 43 नंबर, और इसमें कह रहा है बिहार में बहुत चर्चित गंगा जल की घटना घटी थी कब? तो यह घटना घटित हुई थी याद रखिएगा उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में, ठीक है फ्रेंड्स। बिहार में बहुचर्चित गंगा जल की घटना जो है वह उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में घटी थी, और ये घटना जो है भागलपुर के तैंतीस कैदियों की आंखों में पुलिस ने गंगा जल यानी कि तेजाब डालकर अंधा बना दिया था, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे यहाँ पे अगला क्वेश्चन 44 नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि भारत में जब पहली भारतीय रेलगाड़ी सेवा का आरंभ हुआ तब भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सही आंसर हो जाएगा इसका लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी जो है उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे, याद रखिएगा। और यह सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन ईस्वी को जो है प्रथम ट्रेन जो है चली थी, याद रखिएगा। सोलह अप्रैल, याद रखिएगा सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे 45 नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? सही हो जाएगा इसका देखिए अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में, ठीक है।
उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे 46 नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि एम के गांधी के यानी कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? सही आंसर हो जाएगा इसका देखिए Gopal Krishna Gokhale. Option number three जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु जो है गोपाल कृष्ण गोखले थे, ठीक है। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे 47 नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है बिहार में कहाँ डीजल रेल इंजन निर्माण कारखाना की स्थापना होगी? तो यह स्थापना होगी मढ़ौरा में, ठीक है। कहाँ पे होगी? मढ़ौरा में होगी, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे 48 नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि वे सिख गुरु जिन्होंने सोलह सौ निन्यानवे में आनंदपुर साहिब में खालसा की स्थापना की वे कौन से हैं? सही हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर दो गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह जो है खालसा पंथ की स्थापना करी थी, याद रखिएगा। अगला देखेंगे यहाँ पे 49 नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि तराइन की प्रथम लड़ाई किनके मध्य लड़ी गई थी? तो तराइन की जो प्रथम लड़ाई लड़ी गई थी वह सबसे पहले याद रखिएगा कि यह ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ाई हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध, और यह पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में जो है यह लड़ाई हुआ था। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है? सही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर तीन उपनिषद, ठीक है। उपनिषद जो है दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे 51 नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर 51 जो फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है 51 नंबर में कह रहा है इसमें कि स्पायरोगायरा निम्नलिखित शैवाल में किसका एक उदाहरण है? किसका एक उदाहरण है? तो देखिए यह उदाहरण है हरा शैवाल का, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि निमग्न निमग्न वस्तुओं का पता लगाने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है सोनार, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही आंसर। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इसमें कह रहा है कि एक इमारत में ईंटें जीवों में किसके समान है? तो यह याद रखिएगा यह कोशिकाओं के समान है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा? कोशिकाएं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि वे पदार्थ जो चुंबक से कम प्रतिकर्षित होते हैं क्या कहलाते हैं? वह क्या कहलाते हैं? तो याद रखिएगा वे प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है, क्या कहलाते हैं? प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे 55 नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि यदि कोशिका को किसी विलयन में रखा जाता है तथा निवल प्रभाव यह है कि कोशिका फूलने लगती है तब वह विलयन कौन सा विलयन है? सही हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा यहाँ पे हाइपोटोनिक विलयन, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे 56 नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि वह पिंड जो उष्मा का अच्छा अवशोषक होता है निम्नलिखित में से कौन सा गुण वाला भी होता है? सही हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर तीन कि वह अच्छा विकिरक भी होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा।
नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे 57 नंबर और देखिए इसमें कह रहा है कि किसी मनुष्य के लिए नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना अधिक सरल क्यों होता है? तो देखिए इसका रीज़न है कि समुद्र जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। क्या होता है? समुद्र जल का जो घनत्व होता है वह नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो जो है सही हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे फिफ्टी नंबर और देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि जल की कठोरता को सामान्य रूप से किसके संदर्भ में मापा जाता है, किसके संदर्भ में मापा जाता है? तो देखिए 58 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कैल्शियम कार्बोनेट तुल्य के रूप में। ठीक है, संदर्भ में जो है मापा जाता है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे 59 नंबर और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि अपशिष्टों में नियंत्रित स्थितियों के अंतर्गत जैविक पदार्थों के जैव अपघटन को क्या कहते हैं? तो देखिए इसे कंपोस्टिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंपोस्टिंग। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि गंदे पानी के उपचार में अवसाद हौज का क्या कार्य है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा कि निलंबित ठोस पदार्थों को हटाना। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि पानी में लटके हुए कोलाइडी कण किस प्रक्रिया से हटाए जा सकते हैं, किस प्रक्रिया से हटाए जा सकते हैं? तो यह स्कंदन विधि से जो है हटाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है। अगला देख लीजिए यहाँ पे, देखिए कह रहा है इसमें कि पानी से लोहा तथा मैग्नीज किस प्रक्रिया से हटाए जाते हैं, पानी से लोहा तथा मैग्नीज किस प्रक्रिया से हटाए जा सकते हैं, हटाए जाते हैं? तो देखिए सही हो जाएगा इसका वायु मिश्रण के द्वारा इसे हटाया जाता है। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे और देखिए इसमें कह रहा है किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ का आधा जीवन चार महीनों का होता है, उसका तीन चौथाई भाग कितने महीनों में नष्ट हो जाता है? सही हो जाएगा देखिए इसका आठ महीने में जो है तीन चौथाई भाग नष्ट हो जाता है। अगला देख लीजिए यहाँ पे 64 नंबर और देखिए इसमें कह रहा है कि एक हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान एक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का कितना गुना होता है? सही हो जाएगा इसका देखिए यहाँ पे अठारह हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे 65 नंबर और देखिए इसमें कह रहा है कि फलों का मधुर या मीठा स्वाद किसके कारण होता है? तो याद रखिएगा यह फ्रक्टोज के कारण होता है। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने कौन से कणों को सोने की पन्नी पर टकराया था? सही हो जाएगा इसका देखिए अल्फा को। ठीक है, अल्फा कणों को जो है, अल्फा कणों को अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने सोने की पन्नी पर टकराया था। याद रखिए ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे सिक्सटी सेवन नंबर और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन कीटहारी पादप है, कौन कीटहारी पादप है? तो देखिए वह हो जाएगा ड्रोसेरा। देखिए ड्रोसेरा जो है यह एक कीटहारी पादप है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 68 नंबर और इसमें कह रहा है कि बीज प्रस्तुति किससे नियंत्रित होती है? तो यह नियंत्रित होती है एब्सिसिक एसिड से। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा।
देखते हैं अब अगला क्वेश्चन 69 नंबर, और इसमें कह रहा है कि द्विबीजपत्रियों में पराग कण में होते हैं। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर दो, तीन जनन छिद्र। ठीक है, द्विबीजपत्रियों में पराग कण में होते हैं तीन जनन छिद्र, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्तर में कह रहा है कि अमरबेल यानी कि कुस्कुटा क्या है। अमरबेल क्या है? तो सही आंसर है इसका परजीवी। अमरबेल क्या है? एक परजीवी है। ठीक है फ्रेंड्स, के बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन सेवेंटी टू नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि चार के जी द्रव्यमान वाली किसी वस्तु पर बल लगाने से उसका वेग पाँच सेकंड में पंद्रह मीटर पर सेकंड से पच्चीस मीटर पर सेकंड हो जाता है, तो लगाए गए बल की गणना न्यूटन में करें। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर दो यानी कि आठ न्यूटन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन सेवेंटी थ्री नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि इस सूर्य की बाह्यतम परत को क्या कहते हैं। तो देखिए इसकी बाह्यतम परत को किरीट यानी कि कोरोना कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन जो है सही हो जाएगा। देखेंगे अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे सेवेंटी फोर नंबर, और देखिए इसमें कह रहा है कि ओ टी ई सी का पूरा रूप क्या है, ओ टी ई सी का। तो देखिए सही हो जाएगा इसका, यहाँ पे हो जाएगा ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्सन। ठीक है, ओ टी ई सी का फुल फॉर्म होता है ocean thermal energy conversion. Option number चार जो है सही हो जाएगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है फ्रेंड्स कि एक निवल कितने बीटों के बराबर होता है। तो याद रखिएगा यह चार बीटों के बराबर होता है। ठीक है, एक निवल जो है याद रखिएगा चार बीटों के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर दो जो है सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था किरण पब्लिकेशन की तरफ से जो Bihar SSC second inter level vacancy के लिए हम लोग मॉडल प्रैक्टिस सेट कवर कर रहे हैं। आज इसका हम लोग आठवां मॉडल प्रैक्टिस सेट कवर किए हैं और इसमें हम लोग टोटल 75 क्वेश्चन कवर किए हैं, जिसमें कि जीके जीएस, जीके जीएस और करंट अफेयर्स और इसके अलावा जनरल साइंस का भी इसमें क्वेश्चन था। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन इसमें मैथ और रीजनिंग से है। तो इसका पीडीएफ आप लोग हमारे Telegram channel villagers concept से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।